एक खोखला गोल शेल दो सेंटीमीटर मोटा है। यदि इसकी बाह्य त्रिज्या आठ सेंटीमीटर है तो इसमें लगी धातु का आयतन ज्ञात कीजिए। यहाँ हमें बाह्य त्रिज्या ज्ञात है गोल शेल की, जो खोखला गोल शेल है उसकी बाह्य त्रिज्या ज्ञात है, वो है आठ सेंटीमीटर। तो यहाँ खोखले गोलन गोलीय शेल की बाह्य त्रिज्या मान लेते हैं आर वन है, वो आठ सेंटीमीटर है। अब मोटाई प्रश्न में क्या दे रखी है, गोल शेल की मोटाई है दो सेंटीमीटर, अर्थात यदि हम बाह्य त्रिज्या में से मोटाई को घटा दें तो हमें आंतरिक त्रिज्या मिल जाएगी। तो इसलिए आंतरिक त्रिज्या आर टू बराबर होगी आठ माइनस दो अर्थात छह सेंटीमीटर। हमने क्या किया, जो बाह्य त्रिज्या है आर वन उसमें से मोटाई को घटा दिया और आंतरिक त्रिज्या को प्राप्त कर लिया। आंतरिक त्रिज्या मान लेते हैं आर टू है, वो होगी छह सेंटीमीटर। तो खोखले गोलीय शेल में जो धातु का आयतन है उसका सूत्र क्या है, खोखले गोलीय शेल का आयतन क्या होता है, चार बटे तीन पाई गुणा R one cube minus R two cube. ये एक खोखले गोलीय शेल का आयतन होता है। तो उसमें लगी धातु का आयतन कितना होगा, चार बटे तीन गुणा पाई ब्रैकेट में आर वन का क्यूब माइनस आर टू का क्यूब, जहां आर वन होती है बाह्य त्रिज्या और आर टू होती है आंतरिक त्रिज्या। हम आर वन आर टू के मान रख देते हैं और पाई का मान हम रख देते हैं बाईस बटा सात। तो मान क्या प्राप्त करते हैं, चार बटा तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा आठ का क्यूब माइनस छः का क्यूब, ब्रैकेट में है आठ का क्यूब माइनस छः का क्यूब। आर वन हमारा जो बाह्य त्रिज्या है वो है आठ सेंटीमीटर, आंतरिक त्रिज्या है आर टू छः सेंटीमीटर। कैलकुलेट करते हैं तो ब्रैकेट को कैलकुलेट करने में हम क्या पाएंगे, आठ का क्यूब होता है पाँच सौ बारह और छः का क्यूब होता है दो सौ सोलह, अर्थात मान हो गया चार बटा तीन गुणा बाईस बटे सात गुणा पाँच सौ बारह माइनस दो सौ सोलह। ब्रैकेट को हमने हल किया तो ये मान होता है पाँच सौ बारह माइनस दो सौ सोलह का मान होगा दो सौ छियानवे, अर्थात खोखले गोलीय शेल में लगी धातु का आयतन कितना हो गया, चार बटा तीन गुणा बाईस बटा सात गुणा दो सौ छियानवे। कैलकुलेट करते हैं तो ये मान आता है एक हजार दो सौ चालीस पॉइंट दो पाँच। इसलिए खोखले गोलीय शेल में लगी धातु का आयतन है एक हजार दो सौ चालीस दशमलव दो पाँच घन सेंटीमीटर।
9 सेंटीमीटर त्रिज्या के धातु के गोले को पिघलाकर 3 सेंटीमीटर त्रिज्या और 10 सेंटीमीटर ऊंचाई के कितने शंकु बनाए जा सकते हैं? यहाँ जो गोला है उसका, उसकी जो त्रिज्या है वो है 9 सेंटीमीटर। तो 9 सेंटीमीटर त्रिज्या वाले गोले का आयतन कितना होगा? आयतन होगा चार बटे तीन गुणा पाई गुणा नौ का क्यूब, क्योंकि गोले का आयतन क्या होता है? चार बटे तीन पाई आर क्यूब होता है, जहां आर गोले की त्रिज्या होती है। तो यहाँ 9 सेंटीमीटर त्रिज्या है, इसलिए आयतन हो गया चार बटे तीन गुणा पाई गुणा नौ क्यूब। कैलकुलेट करते हैं तो ये मान कितना आता है? ये मान आता है नौ सौ बहत्तर पाई घन सेंटीमीटर। तो हमने गोले का आयतन प्राप्त कर लिया, जिसे हमने पिघलाया है वो है नौ सौ बहत्तर पाई घन सेंटीमीटर। अब इसे पिघलाकर हमने शंकु बनाया है, और शंकु कितना है? शंकु के माप क्या है? तीन सेंटीमीटर त्रिज्या है और छह सेंटीमीटर ऊंचाई है। तो एक शंकु जो इस प्रकार बनता है उसका आयतन हम ज्ञात कर लेते हैं। तो तीन सेंटीमीटर त्रिज्या तथा छह सेंटीमीटर ऊंचाई वाले एक शंकु का आयतन कितना होता है? यह होगा एक बटा तीन पाई गुणा तीन का स्क्वायर गुणा छह। हमने कौन से सूत्र का प्रयोग किया कि शंकु का आयतन एक बटा तीन पाई आर स्क्वायर एच होता है। आर यहां पर शंकु के आधार की त्रिज्या तीन सेंटीमीटर है, तो ये तीन का स्क्वायर हो गया। छह सेंटीमीटर ऊंचाई है, इसलिए एच का मान छह हो गया। कैलकुलेट करते हैं तो ये मान आता है अट्ठारह पाई घन सेंटीमीटर। हमने एक शंकु का आयतन प्राप्त कर लिया। अब गोले को पिघलाकर हमने इस माप, इस आयतन के शंकु बनाए हैं। तो यदि हम गोले के आयतन में एक शंकु के आयतन का भाग लगा दें तो हमें शंकुओं की संख्या पता चल जाएगी। तो इसलिए शंकुओं की संख्या, अभिष्ट शंकुओं की संख्या होगी गोले का आयतन बटे एक शंकु का आयतन। हमें दोनों मान हमें प्राप्त हैं। गोले का आयतन कितना है? नौ सौ बहत्तर पाई, एक शंकु का आयतन है अट्ठारह पाई। भाग लगाया तो ये हो गया नौ सौ बहत्तर पाई बटे अट्ठारह पाई। पाई से पाई कैंसिल हो गया और नौ सौ बहत्तर में जब हम अट्ठारह का भाग लगाते हैं तो हम प्राप्त करते हैं कि मान आता है चौवन, फिफ्टी फोर। तो इसलिए जो अभिष्ट शंकुओं की संख्या है वो होगी चौवन। अर्थात जब हम गोले को पिघलाकर शंकु बनाते हैं दिए गए मापों के, तो हमें इस प्रकार बनने वाले शंकुओं की संख्या मिलेगी चौवन।